मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल बाधवे मारो वारो पन आवी शके छे, मारी अने मारा जिवा कणा नेता ओनी घरे दरोडा पड़ी शके छे, आवुज प्रेस कोंफरेंस मा जनावी होतु आती शिये, नमशकार मुचो इमानी आपजिराचो न्यूगुजराती आजे दिल्ली ना मंत्री अने आप नेता आती शिये प्रेस कोंफरेंस करी हती, जिमां तेमने घणा खुलासा करिया हाता आने जनावी होतु आप नेता ओने धर्पकर करवा मा आवी शे, वड़ा प्रधाना ने भाजपे तेमनू मन बनावी लिदु छे, के तेवु आमाद ने पार्टी अने तेना तमाम नेता ओने खतम करवा मांगे छे, आगामी थोड़ा दिवसो मां आमाद मी पार्टी ना चार नेता ओहुं, सोर वार्दवाज, दुर्गेश पाठक अने रागाव चड़ाने जेल्मा नाखवानी योजना बनावा मावी रही छे, दिल्ली सरक आगामी देवसो मां मारा घर अने मारा सबंदियो ना सड़ो पर दरोडा पड़ी शके छे, आने ते पची इडी द्वारा आमने नोटीस मोकलवा मां आऊशे, आने बाद मां धर्पकड करवा मां आऊशे, तेमने कही हुं, कि आमे भगत सीना सिश्च छी, आने सरकार्थी दरतां थी, जो के एडी ना दावा मुझब केजरिवाले विजे नायर विशे कही होतु, के तेमारो मानस छे, तेना पर विश्वास करो, इडी ए दावो करियो होतो के आसमगर शडियंत्र विजे नायर अने अन्या कितलाक लोकों ए साउस ग्रुप साथे मणी ने आच्चर है कि आने वाले दो महीने में लोकसभा चुनाव से पहले वो आम आदमी पार्टी के चार और नेताओं को गिरफ्तार करने वाले हैं, वो मुझे गिरफ्तार करेंगे, वो सौरभ भारदवाज को गिरफ्तार करेंगे, वो दुर्गेश पाठक को गिरफ्तार करेंगे और वो राघव चड़ा को गिरफतार करें भारती अजनता पार्टी ने ये उम्मीद करी थी कि अर्विंद केजरिवार जी की गिरफतारी के बाद आम आदमी पार्टी बिखर जाएगी आम आदमी पार्टी तूट जाएगी आम आदमी पार्टी का मुराल डाउन हो जाएगा क्योंकि आम आदमी पार्टी का अब सारी senior leadership जेल में हैं हिरासत में हैं लेकिन संडे की राम लीला मैदान की rally के बाद जहां पे दिल्ली भर और देश भर से लाखों लोग आए पिछले दस दिन से आम आदमी पार्टी के सड़क पर चल रहे संघर्ष के बाद अब भारतिय जनता पार्टी को लगता है कि आम आदमी पार्टी के टॉप चार leaders को गिरफतार करना काफी नहीं था अब आने वाले समय में अगले बड़े चार नेताओं को जेल में डाला जाएगा मुझे जेल में डाला जाएगा सौरब भादवाज को जेल में डाला जाएगा दुर्गेश पाठक को जेल में डाला जाएगा और अगर चड़ा को जेल में डाला जाएगा आविज लेटे सेन अप्डेटेट न्यूस माटे जोड़े लारो न्यों गुजाती न्यूस पर